हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Target Civil Services में। आज है 13 जून और आज के इस लेक्चर में 13 जून से जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन बनने वाले हैं सारे क्वेश्चन को इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। और साथ ही दोस्तों इन Current Affairs के क्वेश्चन से जो भी एक्स्ट्रा फैक्ट बनेगा उन्हें भी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो लास्ट क्लास में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि भारतीय तटरक्षक का जो नया महानिदेशक है वह दोस्तों किसे नियुक्त किया गया था। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, भारतीय तट रक्षक है इसके जो नए महानिदेशक है इसके रूप में नियुक्त किया था वीरेंद्र सिंह पठानिया को। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन 2। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है वीरेंद्र सिंह पठानिया जिन्हें भारतीय तट रक्षक का जो नया महानिदेशक है वह नियुक्त किया गया था। अब दोस्तों शुरुआत करते हैं जो हमने लास्ट क्लास में क्वेश्चन किए थे उनके रिवीजन की। तो रिवीजन का पहला क्वेश्चन है क्रेडिट लिंक्ड सरकारी योजना के लिए जन समर्थन पोर्टल को किसने लॉन्च किया है। इस पोर्टल को लॉन्च किया दोस्तों हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन कि एयरफोर्स रेगुलेशन 2022 के अनुसार अब दोस्तों कौन सीडीएस बन सकता है। तो मैं आपको बता दूं अब एयर मार्शल या air chief marshal air force regulation अनुसार सीडीएस बन सकता है। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन 2। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय स्टेट बैंक के नए एमडी कौन बने हैं। यह बन गए हैं आलोक कुमार चौधरी। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड। अगला क्वेश्चन दोस्तों कि हाल ही में किस भारतीय महिला खिलाड़ी ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया है। तो यह संन्यास लिया दोस्तों मिताली राज ने। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन 2। अगला क्वेश्चन दोस्तों कि विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस कब मनाया गया है। तो दोस्तों प्रतिवर्ष विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस 7 जून को मनाया जाता है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारतीय सेना द्वारा एक्स खान क्वेस्ट 2022 में भाग लिया है, इसको किस देश ने आयोजित किया है। दोस्तों इसको आयोजित किया है मंगोलिया के द्वारा। तो यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन 2। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अग्नि 4 क्या है जिसका हाल ही में दोस्तों भारत द्वारा परीक्षण किया गया है। तो अग्नि 4 एक इंटरमीडिएट रेंज की बैलिस्टिक मिसाइल है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन 4। और अब दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के Current Affairs की। और अभी तक आपने हमारे लेक्चर को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर दे, शेयर भी करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो दोस्तों तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। क्वेश्चन है कि किस देश ने चंद्रमा का दुनिया का सबसे विस्तृत नक्शा जारी किया है। तो यह विस्तृत नक्शा जो जारी किया है दोस्तों वो किया है चाइना ने। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन 4। तो दोस्तों चीन ने चंद्रमा का एक नया भूगर्भीय नक्शा मतलब जियोलॉजिकल मैप जारी किया है, जिसके बारे में उसका कहना है कि यह अब तक का सबसे विस्तृत नक्शा है। साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मानचित्र ने 2020 में अमेरिका द्वारा मैप किए गए मानचित्र की तुलना में लूनर सरफेस का और भी बारीक विवरण दर्ज किया है। नया नक्शा पहली बार 30 मई 2022 को साइंस बुलेटिन द्वारा प्रकाशित किया गया था। तो यहाँ पे दोस्तों आपको याद क्या रखना है कि चंद्रमा का जो दुनिया का सबसे विस्तृत नक्शा है इसे किस देश ने जारी किया है? तो चाइना ने इसे जारी किया है। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और आपके लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि विश्व प्रत्यानयन दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो मैं आपको बता दूं कि ये जो विश्व प्रत्यानयन दिवस है यह प्रतिवर्ष 9 जून को मनाया जाता है। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड। तो हर साल 9 जून को विश्व प्रत्यानयन दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने की जो पहल है वह अंतर्राष्ट्रीय प्रत्यानयन मंच और अंतर्राष्ट्रीय प्रयोगशाला प्रत्यानयन सहयोग द्वारा शुरू की गई थी। उद्देश्य की बात करें तो व्यापार एवं अर्थव्यवस्था में प्रत्यानयन की भूमिका को रेखांकित करने एवं बढ़ावा देने के लिए विश्व प्रत्यानयन दिवस मनाया जाता है। वर्ष 2022 की हम थीम की बात करें तो ये है दोस्तों sustainability in economic growth and the environment. यह इस वर्ष की थीम है। याद रखना प्रत्यानयन, आर्थिक विकास और पर्यावरण में स्थिरता, यह इस वर्ष की थीम आपको याद रखना है। तो याद क्या रखना है आपको कि विश्व प्रत्यानयन दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो 9 जून को मनाया गया है। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि यदि आप जनवरी 2022 से मई 2022 तक Current Affairs की पीडीएफ परचेस करना चाहते हो तो आप हमारे WhatsApp number seven five double six eight three six nine double zero पर संपर्क कर सकते हो। यहाँ पे आपको दोस्तों पीडीएफ कैसे परचेस करना है यह बता दिया जाएगा। और अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन की पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा था? तो इस इंडेक्स में दोस्तों शीर्ष पर रहने वाला जो देश है वह है डेनमार्क। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन वन। तो दोस्तों डेनमार्क पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में शीर्ष स्थान पर रहा है। इस सूचकांक के अनुसार भारत 180 देशों की सूची में सबसे कम स्कोर 18.9 करने की वजह से ये सबसे निचले पायदान पर रहा है। मैं आपको बता दूं पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक को 11 विभिन्न मुद्दों से संबंधित श्रेणी और 40 प्रदर्शन संकेतों के आधार पर तैयार किया जाता है, जिनमें प्रमुख है दोस्तों जैव विविधता और आवास, पारिस्थितिक सेवाएं, वायु गुणवत्ता, स्वच्छता तथा पेयजल और जलवायु परिवर्तन इसके प्रमुख आयाम हैं। मैं आपको बता दूं इसमें शीर्ष तीन देश कौन-कौन से रहे हैं, तो पहले स्थान पर डेनमार्क, दूसरे स्थान पर यूनाइटेड किंगडम और तीसरे स्थान पर फिनलैंड रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको याद क्या रखना है कि पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में शीर्ष स्थान पर देश रहा है डेनमार्क और साथ ही भारत की जो रैंक है वो 180 रही है। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपके लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना मनरेगा के लोकपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यह नियुक्त किया दोस्तों एन जे ओझा को। करेक्ट आंसर है ऑप्शन वन। तो दोस्तों एन जे ओझा को महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के तहत दो साल के कार्यकाल के लिए लोकपाल के रूप में नियुक्त किया गया है। एन जे ओझा के पास मनरेगा कर्मचारियों द्वारा लगाए गए आरोपों की जांच करने, उन पर विचार करने, शिकायत प्राप्त होने के 30 दिन के भीतर पुरस्कार देने की शक्ति भी है। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना मतलब मनरेगा के लोकपाल के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो एन जे ओझा को। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन वन। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपके लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि पैरा शूटिंग वर्ल्ड 2022 का जो आयोजन है वह कहाँ पर किया गया है? इसका आयोजन हो रहा है दोस्तों फ्रांस के चेटोरॉक्स में। करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर। तो फ्रांस के चेटोरॉक्स में पैरा शूटिंग वर्ल्ड 2022 का आयोजन हुआ है। इस विश्व कप में दोस्तों तेरह पैरा निशानेबाज भारत का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि पैरा शूटिंग वर्ल्ड 2022 का जो आयोजन है वह कहाँ पर हो रहा है? तो फ्रांस के चेटारॉक्स में किया जा रहा है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। और आपके लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि अंतर्राष्ट्रीय एल्यूमिनियम संस्थान के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय एल्यूमिनियम संस्थान के जो नए अध्यक्ष है वह सतीश पाई बन गए हैं। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन वन। तो सतीश पाई अंतर्राष्ट्रीय एल्यूमिनियम संस्था के नए अध्यक्ष बने हैं और इन्होंने दोस्तों एन कहर्स का स्थान लिया है। यहाँ पे हम बात करें इंटरनेशनल एल्यूमिनियम इंस्टीट्यूट की, जिसका मुख्यालय लंदन ब्रिटेन में स्थित है। तो याद रखना दोस्तों कि अंतर्राष्ट्रीय एल्यूमिनियम संस्था के जो नए अध्यक्ष हैं वह कौन बन गए हैं? सतीश पाई बन गए हैं और इन्होंने बेन कहर्स का स्थान लिया है। अगला क्वेश्चन दोस्तों कि हाल ही में जानवरों का पहला कोविड नाइन्टीन वैक्सीन लॉन्च किया गया है, उसका नाम क्या है? तो दोस्तों हाल ही में भारत द्वारा जानवरों का पहला कोविड नाइन्टीन वैक्सीन लॉन्च किया है और उसका जो नाम है वह एनोकोवैक्स है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन वन। तो कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने हरियाणा स्थित ICAR national research centre on equine द्वारा विकसित जानवरों के लिए देश का पहला घरेलू कोविड नाइन्टीन वैक्सीन एनोवैक्स का लॉन्च किया है। दोस्तों एनोवैक्स जानवरों के लिए एक निष्क्रिय सार्स कोविड टू डेल्टा टीका है। एनोवैक्स द्वारा प्रेरित प्रतिरक्षा सार्स कोव टू के डेल्टा और ओमिक्रॉन दोनों प्रकार को बेअसर करती है। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि एनोवैक्स जो कि जानवरों का भारत द्वारा पहला कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है दोस्तों, इसे हाल ही में लॉन्च किया है और कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने इसे लॉन्च किया है। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन वन। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और आज का दोस्तों लास्ट क्वेश्चन आपके लिए, विश्व बाल श्रम निषेध दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो यह मनाया जाता है दोस्तों प्रतिवर्ष 12 जून को। करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड। तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन ने बाल श्रम खिलाफ ध्यान केंद्रित करने के लिए वर्ष 2002 में विश्व बाल श्रम निषेध दिवस की शुरुआत की थी। यह दिवस दोस्तों दुनिया भर में बाल श्रम में मजबूर बच्चों द्वारा सामना की जाने वाली हानिकारक मानसिक और शारीरिक समस्या के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है। वर्ष 2022 की थीम की बात करें तो यह है दोस्तों universal social protection to end child labour, मतलब बाल श्रम को समाप्त करने के लिए सार्वभौमिक सामाजिक संरक्षण करना है। तो इस वर्ष की थीम आपको याद रखना है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि विश्व बाल श्रम निषेध दिवस 2022 कब मनाया गया है? इस जून को। और इसकी जो शुरुआत है यह प्रतिवर्ष कब से मनाया जा रहा है? तो 2002 से मनाया जा रहा है। और अब दोस्तों हम बात करते हैं आज के क्वेश्चन ऑफ द डे की, जिसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। क्वेश्चन है कि टेनिस टूर्नामेंट फ्रेंच ओपन 2022 में पुरुष एकल का जो खिताब है वह किसने जीता है? इसका सही जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। साथ ही यहाँ पे आपको बताना है कि फ्रेंच ओपन 2022 में महिला एकल का जो खिताब है वह किसने जीता है। तो आज का लेक्चर यहीं पर एंड होता है। अगर आपको हमारा लेक्चर मेहनत अच्छी लगती हो तो इसे लाइक जरूर करें, शेयर भी करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो दोस्तों तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। Thank you so much guys for watching this video. Bye bye, take care.